नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama T V पे। मैं पूनम आपके साथ। बिहार में भारत जोड़ो न्याय यात्रा में कांग्रेस सांसद राहुल गांधी की सुरक्षा में बड़ी चूक सामने आई है। जिस एस यू वी के रूफ पर राहुल गांधी बैठे थे, उसका कांच टूटकर गिर गया। इससे भगदड़ मच गई। यात्रा पश्चिम बंगाल के मालदा जिले में पहुंचने पर कांग्रेस सांसद अधीर रंजन चौधरी ने कहा, पीछे से किसी ने पत्थर मारा होगा, पुलिस अनदेखी कर रही है। अनदेखी के चलते घटना घटी, ऐसे कोई बड़ी घटना भी हो सकती है। हालांकि कांग्रेस ने इसका खंडन किया। कांग्रेस की राष्ट्रीय प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने कहा कि राहुल से मिलने अपार जनसमूह आया हुआ था। एक महिला उनसे मिलने के लिए जब एकदम से आगे आ गई, तब कार को अचानक रोकना पड़ा। सुरक्षा घेरे में इस्तेमाल किए जाने वाले रस्सी से कार की विंडशील्ड टूट गई। राहुल गांधी की यात्रा तीन दिन से बिहार के सीमांचल में चल रही है। तीसरे दिन यात्रा कटिहार में थी। राहुल रात कटिहार के कोडा प्रखंड के खेरिया गांव में सड़क किनारे टेंट में बिताई। कटिहार में जब यात्रा आगे बढ़ी तो राहुल गांधी बस से उतरे और कार से आगे बढ़े। राहुल गांधी जिस एस यू वी कार की रूफ पर बैठे थे, उस पर बैठने के लिए होड़ सी लग गई। छत पर राहुल गांधी का एक सुरक्षाकर्मी, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह, बिहार कांग्रेस विधायक दल के नेता शकील अहमद खान और तारिक अनवर बैठे थे। इसी दौरान अचानक कांच टूटकर गिर गया। इससे भगदड़ जैसी स्थिति बन गई। राहुल बिहार से लगे बंगाल के मालदा जिले में एंट्री कर गए हैं। राहुल गांधी की सुरक्षा को देखते हुए बॉर्डर पर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। यात्रा वाले रूट पर ट्रैफिक डाइवर्ट कर दिया गया है।
इसी के साथ बने रहे Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।